Hello friends, welcome back to the Netset Corner YouTube channel. आज फिर हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं geography of India 250 important question series को। यहाँ पर हम लोग जो है पार्ट नंबर फाइव डिस्कस करेंगे। सॉरी, ये पार्ट नंबर फोर यहाँ पर लिखा है, लेकिन ये फाइव होगा। पार्ट नंबर फाइव में हम लोग देखेंगे टोटल फिफ्टीन क्वेश्चंस। यहाँ पर एट्टी वन से लेके नाइन्टी फाइव तक देखेंगे। दोस्तों, Paper 1 का जो है टीचिंग एप्टीट्यूड और रिसर्च एप्टीट्यूड का जो है मॉक टेस्ट पूरा कंप्लीट वन फोर्टी फाइव प्लस जो है दोनों में, ठीक है, टीचिंग एप्टीट्यूड और रिसर्च एप्टीट्यूड से दोनों पेपर से, ठीक है, 145 145 करके क्वेश्चंस, एमसीक्यूज क्वेश्चंस जो है टोटल जून दो टू थाउजेंड सिक्स से लेके जून 2006 से लेके दोस्तों जून 2000 जो 20 जून 2020 वाला एग्जाम हुआ, ठीक है, इतना साल का जो है पूरा आपको एक साथ, ठीक है, कंबाइन करके मार्च करके PDF भी प्रोवाइड कर दिया और दोस्तों आपको मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड करके रखा हूँ, ठीक है। आप लोग जरूर ये वेबसाइट विजिट कीजिए और उसका दोस्तों आपका मॉक टेस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और paper 2 का भी दोस्तों बहुत सारा प्रोवाइड कर दिया हूँ और सेटलमेंट Geography का भी आपका जो मॉक टेस्ट बाकी था वो भी प्रोवाइड कर दिए हैं और रीजनल Geography और पॉपुलेशन Geography है वो भी अपलोड हो जाएगा दोस्तों दो एक दिन के अंदर। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किए हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। Question number first 81, which one of the following rivers does not make a delta? इनमें से कौन सा रिवर जो है डेल्टा क्रिएट नहीं करता है, ठीक है, डेल्टा फॉर्म नहीं करता है। महानंदा, देखिए यहाँ पर ऑप्शन देखिए दोस्तों, Mahanadi, then B Godavari, C Tapti, D Ganga. दोस्तों गंगा, गोदावरी एंड महानदी ये दो तीनों दोस्तों आपका ये ईस्ट फॉलोइंग रिवर है, ठीक है, ईस्ट की तरफ जो है जाके बे ऑफ बंगाल में डिस्चार्ज करते हैं वाटर। लेकिन दोस्तों ये जो ताप्ती रिवर है ये वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर है और ये रिवर दोस्तों डेल्टा फॉर्मेशन नहीं करता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये महानदी, गोदावरी और क्या था गंगा, यहाँ पर गंगा है, ये तीनों रिवर जो है बे ऑफ बंगाल पे जाकर मिक्स होता है। और यहाँ पर देखिए ताप्ती रिवर यहाँ पर दोस्तों वेस्टर्न घाट में, ठीक है, डायरेक्टली डिस्चार्ज करता है वाटर, लेकिन यहाँ पर कोई भी फॉर्मेशन ऑफ डेल्टा नहीं होता है, यहाँ पर जो है एस्चुरी क्रिएट होता है, ठीक है।
यहाँ पर लिखा भी है, देखिए Tapti is the west flowing river, it follows through the rift valley of igneous rocks, so it is not able to collect much sediment and hence it forms an estuary uh, instead of delta. देखिए यहाँ पर लिखा भी है एस्चुरी क्रिएट करता है, डेल्टा नहीं करता है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि डेल्टा और एस्चुरी के बीच में जो है डिफरेंस क्या है, ठीक है। दोस्तों डेल्टा जो है लो लैंड रीजन पे, लो टाइड रीजन पे क्रिएट होता है, ठीक है, डेल्टा फॉर्मेशन होता है जहाँ पर सिल्ट वगैरह जाके डिपोजिट होता है, ठीक है, सिल्टेशन होता है, ठीक है, एक जगह पे, ठीक है। लेकिन एस्चुरी क्रिएट इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पर हाई टाइड होता है दोस्तों, ठीक है। हाई टाइड की वजह से वहाँ पर कोई भी सेडिमेंट जो है डिपोजिट नहीं होता है, ठीक है, उसके वजह से जो है वहाँ पर क्या होगा, एस्चुरी होता है। वहाँ जहाँ पर सेडिमेंट डिपोजिट होता है उसे बोला जाता है डेल्टा। तो यहाँ पर डिफरेंस देखिए कि डेल्टा दोस्तों ये ट्रायंगुलर डिपॉजिट है, ठीक है, made by the river at their mouth form delta, ठीक है। एस्चुरी देखिए, ये sharp edged mouth of river devoid of any deposit is known as estuary. Deltas are formed in the region of low tide. देखिए दोस्तों कहाँ पर क्रिएट होता है delta, region of the low tide and coastal plain, okay. और एस्चुरी कहाँ पर क्रिएट होता है, देखिए region of high tide and rift valleys, जहां पर रिफ्ट वैली रहेगा जैसे वेस्टर्न घाट में है, ठीक है, rift valleys and high tide, okay. Witness estuaries, वहां पर क्या क्रिएट होगा दोस्तों, estuaries. Deltas are fertile land, ठीक है, estuary does not have fertile land, क्योंकि यहाँ पर सेडिमेंट डिपॉजिट नहीं होता है इसलिए वहां पर कोई फर्टाइल लैंड क्रिएट नहीं होता है। लेकिन डेल्टा पे न्यू जो सिल्ट आता है नदी के साथ, ठीक है, तो वहां पर दोस्तों जरूर यहाँ पर क्या होगा, फर्टाइल लैंड क्रिएट होता है। गंगा, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा, कावेरी, महानदी फॉर्म डेल्टा। देखिए डेल्टा कौन से कौन सा रिवर फॉर्म करता है, ठीक है, फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिया गया है कि गंगा, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा, कावेरी, महानदी, ठीक है, ये सब जो रिवर है डेल्टा फॉर्मेशन करता है। और Narmada, Tapi river form estuary. देखिए वेस्टर्न जो फॉलोइंग रिवर है नर्मदा एंड तापी, <clears throat> ये रिवर डेल्टा फॉर्मेशन नहीं करता है, क्या करता है दोस्तों, एस्चुरीज। दोस्तों ये भी देख लीजिए कि यहाँ पर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज दिया गया है। देखिए the the basic difference between estuary and delta is that former is a tidal mouth of the river, यानी एस्चुरी जो है टाइडल माउथ है, यहाँ पर देखा हमने हाई टाइडल माउथ, ठीक है।
Where it meets the sea, whereas the latter यानी delta is nothing but the wetland formed as a result of accumulation of sediment, जहाँ पर सेडिमेंट एक्यूमुलेट होता है यानी डिपॉजिट होता है, carried by the river when it joins a standing water body. Okay, तो ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा डिफरेंस है दोस्तों यहाँ पर डेल्टा और एस्चुरी के बारे में, ठीक है। आपको किताब में नहीं मिलेगा अच्छे से, आप लोग कॉपी में ये लिख लीजिए, ठीक है। ये बेसिक डिफरेंस है दोस्तों, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 82, यहाँ पर दो लिस्ट मिल गया हम लोग को। लिस्ट वन में है रिवर और लिस्ट टू में है ट्रिब्यूटरी। तो कौन सा रिवर का कौन सा ट्रिब्यूटरी है हम लोग देख लेते हैं फटाफट, ठीक है। कृष्णा रिवर का जो ट्रिब्यूटरी है वो है भीमा। यहाँ पर ऑप्शन में देखिए लास्ट में है चार नंबर पे। यहाँ पर दोस्तों आप लोग कॉपी में क्या कीजिएगा कि एक टेबल बना लीजिएगा, ठीक है, कॉपी में, कि एक साइड में रहेगा रिवर और राइट हैंड साइड में उसका ट्रिब्यूटरीज, ठीक है। फिर गैप देके फिर अदर रिवर, ठीक है। सपोज ये पहले गंगा लिखा, फिर then Brahmaputra, then Kaveri, Krishna, ऐसे इस तरीके से आप लोग रिवर के साथ ट्रिब्यूटरीज भी लिस्ट बना लीजिएगा, ठीक है। तो कृष्णा रिवर का हो गया भीमा, ब्रह्मपुत्र का क्या होगा दोस्तों, तीस्ता हो जाएगा, ठीक है, फोर थ्री। देन गोदावरी का हो जाएगा इंद्रावती, इंद्रावती वो हो गया टू, एंड लास्ट में है यमुना यानी जमुना, ठीक है, उसका क्या हो जाएगा खम्बत, ठीक है, वन। तो फोर थ्री टू वन कौन सा होगा आंसर, देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, देखिए फोर थ्री टू वन, तो C is the correct answer. तो यहाँ पर दोस्तों आप कॉपी में लिख लीजिए कि कृष्णा रिवर का ट्रिब्यूटरी कौन सा कौन सा है, ठीक है, मेन ट्रिब्यूटरीज ब्रह्मपुत्र रिवर का ट्रिब्यूटरीज, गोदावरी का देखिए, यमुना रिवर का ट्रिब्यूटरीज यहाँ पर लिखा है, देखिए यमुना रिवर का Tons river, Hindon river, Ken river. तो आप लोग ये समझना होगा, ठीक है, आपको कॉपी में लिख के जो है याद करना होगा, ठीक है। और डायग्राम भी अगर हो सके तो डायग्राम ड्रॉ कर लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से याद रहे। The next question, question number 83, यहाँ पर दो लिस्ट फिर से मिल गया हम लोग को, सोयल्स एंड स्टेट। तो कौन सा सोयल कौन सा स्टेट में मिलता है हम लोग देखते हैं। ओके, आपको एक इंडिया का मैप ड्रॉ करना है, ठीक है, कौन सा सोयल कौन सा रीजन पे है, ठीक है, कौन सा स्टेट में है वो आपको ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। एलुवियम सोयल, एलुवियल सोयल देखिए दोस्तों कहाँ पर मिलेगा, ये हो जाएगा Uttar Pradesh two. Okay, then black soil जिसे रेगुर भी बोला जाता है वो हो जाएगा यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर थ्री पे देखिए महाराष्ट्र है, ये थ्री हो जाएगा। देन डिजर्ट सोयल ऑब्वियसली ये राजस्थान होगा नंबर वन पे। Then red soil this is the Meghalaya region. Okay, तो ये हो गया फोर टू थ्री वन फोर कहाँ पर देखिए देखिए दोस्तों टू थ्री वन फोर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी पे है, तो B is the correct answer.
दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सोइल्स ऑफ इंडिया की डायग्राम दिया गया है, कौन सा सोइल कहाँ पर है। देखिए फॉरेस्ट सोइल का यहाँ पर दिया गया है लोकेशन, जो जम्मू कश्मीर हिली रीजन है, हिमाचल प्रदेश, ठीक है, ये सब रीजन जो है फॉरेस्ट सोइल के अंदर आता है। Then alluvial soil, this is the fertile land tract दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर रिवर सिल्टेशन यानी जो न्यू सोइल होता है, ठीक है, यहाँ पर डिपोजिट होता है रिवर के थ्रू, तो ये एलुवियल सोइल होता है, ठीक है, और ये फर्टाइल सोइल होता है। Then red and yellow soil देखिए कहाँ पर है, तो यहाँ पर देख सकते हैं ये रहा। Then black soil, this is the black soil regions. Then laterite soil, और यहाँ पर देख सकते हैं लैटराइट सोइल यहाँ पर भी है, और ईस्ट यहाँ पर भी है, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है। एरिड सोइल, तो एरिड सोइल कहाँ पर मिलेगा, जहाँ पर डिजर्ट रीजन है, ठीक है, यहाँ पर देखिए एरिड सोइल। तो आपको ये कॉपी में ड्रॉ कर लेना चाहिए। Then next question, question number 84, the place records the lowest normal temperature in the month of January is. देखिए जनवरी मंथ में कौन सी प्लेसेस जो है सबसे कम टेम्परेचर जहां पर रिकॉर्ड होता है सबसे कम टेम्परेचर, ठीक है, इनमें से कौन सा देखते हैं। ऑप्शन नंबर में ए में है बीकानेर, बी पे है Bangalore, C Firozpur, then D Jaisalmer. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी जैसलमेर होगा दोस्तों। जैसलमेर में देखिए राजस्थान में जनवरी में सबसे कम टेम्परेचर होता है दोस्तों, ठीक है। Question number 85, which of the following hills forms the eastern north eastern edge of the Chota Nagpur, Chota Nagpur plateau. Chota Nagpur plateau जो है उसका नॉर्थ ईस्टर्न एज में कौन सा हिल है, ठीक है। एक्चुअली यही पूछा गया है कि छोटा नागपुर प्लेटू की नॉर्थ ईस्टर्न एज में कौन सा हिल है, ठीक है। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर ए पे है मिकिर हिल, बी में Rajmahal hill, C Parasnath hills and D eastern Ghat. तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, that is Rajmahal hill. Okay, question number 86, which one of the following states of India has the highest percentage of its area under forest cover? देखिए इंडिया में सबसे ज़्यादा कहाँ पर, कौन सी राज्य में, कौन सी स्टेट में जो है सबसे ज़्यादा परसेंटेज एरिया है जो कि अंडर फॉरेस्ट कवर है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए स्टेट्स हैं तीन और एक यूनियन टेरिटरीज भी है, तो हम लोग देखते हैं कौन सा होगा। ऑप्शन नंबर ए पे है Andaman and Nicobar islands, B Arunachal Pradesh, C Mizoram and D Jammu and Kashmir. तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C Mizoram. Okay दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको याद रखना है दो चीज, ठीक है। क्वेश्चंस का पैटर्न आपको समझना होगा, ठीक है। यहाँ पर दो टाइप का क्वेश्चंस बनता है कि एरिया अंडर हाईएस्ट फॉरेस्ट कवर, ठीक है, ये एरिया होता है इन स्क्वायर किमी सबसे ज़्यादा, ठीक है, स्क्वायर किमी यहाँ पर एरिया वाइज होता है, टोटल एरिया वाइज। और यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन और बनता है, ठीक है, इसमें से परसेंटेज ऑफ फॉरेस्ट कवर, ठीक है, यहाँ पर परसेंटेज हिसाब से बनता है एक क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन बनता है under forest cover in square किमी, ठीक है। अगर परसेंटेज वाइज बनता है, जैसे लास्ट क्वेश्चन में आपको इसी क्वेश्चन में देखा है यहाँ पर परसेंटेज वाइज बना था, तो इसलिए इस, इसका आंसर हो गया मिजोरम, 90.38% जो है एरिया अंडर फॉरेस्ट कवर है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए फॉरेस्ट कवर इन स्क्वायर किमी मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा है, 77,522 स्क्वायर किलोमीटर जो है सबसे ज़्यादा forest cover under forest cover land area है, ठीक है, याद रखिएगा। देन सेकेंड रैंक पे है अरुणाचल प्रदेश, जिसका जो है 67,000 है, ठीक है, स्क्वायर किलोमीटर। छत्तीसगढ़ का है 55,000, देन महाराष्ट्र की 50,000, उड़ीसा का है 50,347, ओके। यहाँ पर महाराष्ट्र का 50,632,000 था, ठीक है, याद रखिए, ठीक है। आपको दो चीज याद रखना होगा, एक स्क्वायर किमी वाइज, एक परसेंटेज वाइज। परसेंटेज वाइज में मिजोरम के सबसे ज्यादा है, देन लक्षद्वीप का 84% है, देन अंडमान निकोबार का है 81%, देन अरुणाचल प्रदेश का 80%, देन नागालैंड का दोस्तों 78.68%, okay. Then next question, question number 87, which one of the following states in India has the highest percentage of tank irrigation? Tank irrigation India में कौन सा स्टेट में सबसे ज्यादा होता है? ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए पे है तमिलनाडु, बी पे है वेस्ट बंगाल, सी केरला, डी कर्नाटका। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, that is Tamil Nadu. Tamil Nadu में सबसे ज्यादा टैंक इरिगेशन होता है। टैंक इरिगेशन देखिए कितना होता है, eighteen percentage, eighteen point four two percentage आपका टैंक इरिगेशन होता है। देन उड़ीसा में फोर्टीन थाउजेंड, सॉरी, फोर्टीन परसेंटेज यानी चौदह परसेंटेज। और यहाँ पर देखिए आंध्र प्रदेश का होगा तेरह परसेंटेज, केरल का दस परसेंटेज और महाराष्ट्र सॉरी कर्नाटका का फाइव नंबर पर देखिए कर्नाटका जिसका है six percentage, okay. Question number 88, which among the following is similar to Dooars in Bengal? Bengal में दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि नॉर्थ बंगाल में सिलीगुड़ी कॉरिडोर को बोला जाता है डोर्स ऑफ नॉर्थ बंगाल और डुअर्स ऑफ, अ, आपका नॉर्थ बंगाल बोला जाता है, ठीक है। तो सिमिलर आपको यहाँ पर, ठीक है, दूसरे रीजन पे भी है, ठीक है। इनमें से देखते हैं चार ऑप्शन दिए गए हैं, दिया गया है कि जहाँ पर आपका ये डुअर्स रीजन, अ, और भी है, ठीक है, उसको हम लोग को सिलेक्ट करना होगा। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर ए पे देखिए alluvial plains in Bihar, valley of flowers in Uttarakhand, Terai belt of Uttar Pradesh and D coastal region of क्या है, कोंकण, कोंकण रीजन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा Terai belt of Uttar Pradesh. Option number C is the correct answer. तो दोस्तों यहाँ पर देखिए वेस्ट बंगाल में जो डुआर्स है, ठीक है, डोर्स रीजन, डुआर्स रीजन, तो यहाँ पर उसका ही आपका मैप दिया गया है। तो एक देख लीजिए एक बार, द डुआर्स और Dooars are the alluvial flat plain, alluvial flat plain होता है in eastern north eastern India that lie south of the outer foothill of the Himalaya and north of Brahmaputra river basin. This region is about 30 kilometers wide and stretch over 350 kilometers from Tista River in West Bengal to the Dhansiri River in Assam. Okay, then coming to the next question, question number 89, the largest maize producing state of India. Maize कहाँ पर ज़्यादा कौन सी स्टेट में प्रोड्यूस होता है दोस्तों? तो ऑप्शन देखते हैं, चार ऑप्शन है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश एंड हरियाणा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number B, that is Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में सबसे ज़्यादा बनता है, प्रोड्यूस होता है मेज। दोस्तों मेज दोस्तों आपका कर्नाटक रीजन में भी होता है, ठीक है, कर्नाटका में फिफ्टीन पंद्रह परसेंटेज और मध्य प्रदेश में भी पंद्रह परसेंटेज, दोनों इक्वली जो है शेयर करता है, ठीक है। लेकिन ऑप्शन में आपका कर्नाटका नहीं था, एमपी सिर्फ था, तो मध्य प्रदेश जो है डायरेक्ट हम लोग इजीली आंसर लगा दिया। Among Indian states, Madhya Pradesh and Karnataka are has highest area under 15 percentage each, followed by Maharashtra, ठीक है, इसके बाद जो है महाराष्ट्र है ten percentage share, then Rajasthan nine percentage share and Uttar Pradesh that is eight percentage, then इसके बाद है बिहार, देन इसके बाद आप लोग देख लीजिएगा। Okay, then next question, question number 90, which is the largest coffee producing state of India is. Coffee producing, ठीक है, सबसे ज्यादा कहां पर कॉफी प्रोड्यूस होता है, कौन सी स्टेट में, सॉरी कौन सी हाँ स्टेट में इंडिया की, ठीक है। देखते हैं option number A Assam, B Kerala, then C Tamil Nadu and D Karnataka. दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number D that is Karnataka. Karnataka में सबसे ज्यादा कॉफी प्रोड्यूस होता है। ओके, देखिए South Indian states are the major producer of coffees in India with Karnataka. देखिए कर्नाटका कितना प्रोड्यूस करता है, 53 परसेंटेज। ओके, केरल देखिए 28 परसेंटेज, ठीक, कर्नाटका सबसे ज़्यादा करता है, फिर इसके बाद है Kerala, then Tamil Nadu only 11 percentage, and remaining, uh, remaining from the other states including Andhra Pradesh, Orissa, Assam and Tripura. Okay, then coming to the next question, question number 91, where you would find the dominance of alkaline and saline types of soil in India. देखिए alkaline and saline type of soil India में सबसे ज़्यादा कहाँ पर, कौन सी रीजन में, स्टेट में हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है, सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, डोमिनेंस कहाँ पर है, तो वही देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन है, आंध्र प्रदेश, बिहार, उड़ीसा एंड राजस्थान। तो इसका आंसर हो जाएगा D, that is Rajasthan. Rajasthan में alkaline and saline types of soil सबसे जो है ज़्यादा है। Okay, the next question, which state is the largest producer of thorium in India? Thorium producer, <clears throat> largest producer of thorium कौन सा स्टेट है, ठीक है, सबसे ज्यादा कहां पर थोरियम प्रोड्यूस होता है, देखते हैं ऑप्शन राजस्थान, बिहार, केरला एंड तमिलनाडु। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Kerala. Kerala में सबसे ज्यादा जो है थोरियम प्रोड्यूस होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए केरल जो है सबसे ज्यादा करता है प्रोड्यूस ऑफ दी, देखिए thorium is found in Kerala, then Bihar, then Tamil Nadu and then Rajasthan. दोस्तों थोरियम एक एटॉमिक पावर है, मिनरल है, ठीक है, सबसे जो है पहले में अर्लियर डेज में डिफेंस के लिए यूज होता था, लेकिन आजकल जो है बट टुडे देखिए यहाँ पर it is widely use for power generation, ठीक है, पावर जनरेशन के लिए अभी जो है यूज होता है, ठीक है। एटॉमिक पावर की मिनरल के अंदर कौन सी कौन सी जो है मिनरल्स आता है, देखिए यूरेनियम, थोरियम, बेरिलियम, लिथियम, ये सब आता है। ओके, देन नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों, question number 93, which one of the following states is not a producer of mica? Mica कौन सा स्टेट प्रोड्यूस नहीं करता है, ऑप्शन देखते हैं दोस्तों, कर्नाटका, उड़ीसा, झारखंड और महाराष्ट्र। तो इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटका। कर्नाटका में जो है मीका प्रोड्यूस नहीं होता है। मीका प्रोड्यूसिंग स्टेट्स मेन जो स्टेट है दोस्तों आंध्र प्रदेश 93 परसेंटेज प्रोड्यूस करता है, देन राजस्थान 6.3, देन इसके बाद है झारखंड आता है। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पर रिजर्व है, रिजर्व का भी देख लीजिए, आंध्र प्रदेश में 41 परसेंटेज जो है रिजर्व है मीका, देन राजस्थान में 21 परसेंटेज, उड़ीसा में है 20 परसेंटेज, महाराष्ट्र में 15 परसेंटेज, बिहार में 2 percentage of the reserve of mica. Then next question, question number 94, which one of the following regions is known for high frequency landslide? देखिए कौन सा रीजन में हाई फ्रीक्वेंसी ऑफ लैंडस्लाइड होता है, ये दोस्तों आपको सबको पता है कि कहाँ पर है, ये हिली रीजन पे होता है ज़्यादातर लैंडस्लाइड। तो यहाँ पर देखिए हिमालय है, eastern Ghat, eastern Ghats, western Ghats and Satpura, तो ये हो जाएगा option number A Himalaya. Last question चलते हैं दोस्तों, question number 95, the Karewa formed in Kashmir valley during. Karewa क्या है दोस्तों? करेवा यहाँ पे बेसिकली पूछा गया है कि करेवा, करेवा कश्मीर वैली में कब फॉर्म हुआ था, लेकिन करेवा क्या है दोस्तों पहले हम लोग को ये देखना होगा। कले, करेवा दोस्तों एक ग्लासियल, ठीक है, ग्लासियल क्ले है, ठीक है, ग्लासियल क्ले, ठीक है, जहाँ पर सील्ड वगैरह है, ठीक है, क्ले, ठीक है। ये दोस्तों आपको ज़्यादातर देखने को मिलता है कि डिपोजिशन इन लेक, ठीक है, लेक डिपोजिशन, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं पहले, ठीक है, ये कब फॉर्म हुआ था। तो देखिए चार ऑप्शन है, Oligocene period, Miocene period, then Pleistocene period, then mid Miocene period. तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, that is Pleistocene period. Okay दोस्तों, यहाँ पर देखिए करे कश्मीर वैली ओवल शेप में है, ठीक है, 140 किमी लॉन्ग है, 40 किमी वाइड है, ठीक है। डायरेक्शन देखिए नॉर्थ वेस्ट से साउथ ईस्ट डायरेक्शन में कश्मीर वैली है, ठीक है। और ये क्या है, it is an inter mountain valley, ठीक है, fill comprising of unconsolidated gravel and mud. Karewas क्या है दोस्तों, या इस बार यहाँ पर देखिए करेवास क्या है। Karewas was lacustrine deposit, that is deposition deposits in lake, ठीक है, in the valley of Kashmir and in Bhaderwah valley of Jammu division. Karewas की फॉर्मेशन यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। Karewas were formed during the Pleistocene period around 1 million years ago when the entire valley of Kashmir was under water due to the, देखिए जब जब यहाँ पर बोला गया है कि जब जो है कश्मीर वैली जो है पूरे तरीके से अंडर वाटर था, तब जो है प्लेस्टोसिन पीरियड में करेवास फॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। और तब क्या हुआ था दोस्तों, यहाँ पर एक और रीजन दिया गया है, due to the rise of Pir Panjal hills, ठीक है, पीर पंजल जो रेंज होता है, है दोस्तों, उसका राइज होने की वजह से ये करेवास फॉर्मेशन कश्मीर वैली में हुआ था। The drainage was impounded and a lake of about 5000 square km area was developed and thus a basin was formed. Subsequently, the lake was drained through uh, Baramulla Gorge. The deposit left in the process are known as Karewas. The thickness of Karewas is 1400 meter. Karewas दोस्तों ये जो फॉर्मे करेवा फॉर्मेशन दोस्तों जाफरान, जिसे हम लोग सैफरन भी कहते हैं, सैफरन कल्टीवेशन में सबसे ज़्यादा जो है यूजफुल होता है, ठीक है। देखिए which are useful for the cultivation of saffron, ये local variety of saffron. Okay, ये भी याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। कारेवास कहाँ पर यूज होता है, कौन सी कल्टीवेशन के लिए। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। यहाँ पर डायग्राम भी देख लीजिए, यहाँ पर कारेवास फॉर्मेशन का लोकेशन भी दिया गया है। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों। और इस चैनल पे दोस्तों अभी हम लोग और भी एक चीज़ कंटिन्यू कर रहे हैं, एक पोर्शन, वो है थ्योरीज और मॉडल, उसका भी जो है दो लेक्चर ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। अगर आपने नहीं देखे हैं तो उसका भी लिंक जो है मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर आप लोग विजिट कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video, thanks a lot.